आज मैं आप सबी को एक बहुत ही ईजी और एफेक्टिव हुम्रेमिडी पताने वाल हूँ जिससे आपकी आईलाशेज और आईब्राउस सिर्फ तीन दिनों में लंबी और घनी हो जाहेंगी यह हुम्रेमिडी बहुत जादा एफेक्टिव है और इसको अगर आप दिन में दो बार तीन से चार दिन के लिए यूज करते हैं तो आपको अपनी आईलाशेज और आईब्राउस में बहुत जादा डिफरेंस दिखाई देगा यह हुम्रेमिडी आपके आईलाशेज और आईब्राउस को लॉंग, स्ट्रॉंगर, हिल्थी बनाता है और अगर आपके आईलाशेज और आईब्राउस तेजी से नहीं बढ़ती हैं या कम बढ़ती हैं तो यह home remedy उनको तेजी से बढ़ाएगा और लंबी और घनी करेगा। इस home remedy को बनाना बहुत ही easy है और इसके लिए सिर्फ आपको 4 ingredients की ज़रूरत है। और सबसे पहला ingredient जो हमें चाहिए इस 100% effective home remedy को बनाने के लिए वो है castor oil। कास्टर oil के अंदर omega 6 fatty acids, vitamin E और proteins बहुत ही ज़्यादा मातरम में होता है। इस oil के अंदर anti-fungal, antibacterial और antiviral properties भी है जिसे हमारे hair follicles strengthen होते हैं। और हमारे eyebrows और eyelashes को तेजी से बढ़ाने में मदद करता है और उनको thick और strong बनाता है। दूसरा ingredient है aloe vera gel, aloe vera gel के अंदर बहुत ज़्यादा मातरम में amino acids और protein होता है जो हमारे eyelashes और eyebrows को तेजी से बढ़ाता है और उनको full और stronger और थिकर बनाता है। तीसरा ingredient है olive oil, olive oil के अंदर ऐसे nutrients और vitamins होते हैं जो कि हमारे hair growth को तेजी से बढ़ाते हैं और हमारे hair regrowth में भी मदद करते हैं। और last ingredient है vitamin capsules, यह capsules आपको किसी भी pharmacy store पे easily मिल जाएगा। Vitamin E हमारे hair growth को बहुत तेजी से बढ़ाता है और अगर हमारे thin eyebrows है या हमारे eyelashes कम हैं तो उनको बहुत ज़्यादा fuller और थिकर बनाता है। तो चलिए अब इस home remedy को बनाते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आप एक साफ कटोरी में एक चमच एलो वरेज जेल ले लीजिए। फिर उसमें आदा चमच olive oil डालिए। और अगर आपके पास olive oil नहीं है तो आप नारियल का तेल या coconut oil का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर उसमें दो चमच castor oil डालिए। Castor oil इस remedy में main ingredient है तो आप उसको skip नहीं कर सकते हैं। Castor oil हमारे बालों को बहुत तेजी से बढ़ाता है। और हमारी eyelashes और eyebrows को long, fuller और thicker बनाता है। और last में आपको दो vitamin E capsules को cut करके इनका oil निकाल के इसमें add करना है। और अब सारे ingredients को बहुत अच्छे से मिला लेना है। यह home remedy 100% effective है और सिर्फ तीन दिनों में असर दिखाना शुरू कर देगी। और अगर आप इस home remedy को लगतार दिन में दो बार लगाते हैं। तो आपके eyelashes और eyebrows long, strong, thicker और fuller बन जाएंगी। और सभी ingredients को बहुत अच्छे से mix करने के बाद आपके 100% effective home remedy ready है। और इसके consistency medium होनी चाहिए और थोड़ी creamy होनी चाहिए। और अब मैं इस mixture को इस छोटे ऐटाइट कंटेनर में transfer कर रही हूँ। और आप इस remedy को किसी भी आइटाइट कंटेनर में 20-25 दिन के लिए store कर सकते हैं। इस home remedy को यूज करना बहुत ही easy है। आप इस remedy को spoolie, clean mascara brush या cotton ball की मदद से भी apply कर सकते हैं। आपको इस mixture के एक thick coat सोने से पहले अपनी eyelashes और eyebrows पे लगाना है। और इसको रात भर के लिए छोड़ देना है और फिर सुबह उठकर उसको नॉर्मली थंडे पानी से धोलेना है। यह home remedy सिर्फ 3-4 दिन में अपना सार दिखाना शुरू कर देगी और आपके eyelashes को long, full और ठिकर बनाएगी। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप इसे like और share करना न भूलें। और आप मेरे चानल को subscribe भी कर सकते हैं फ्यूचर में बहुत सारी easy और effective home remedies देखने के लिए।